नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं आज फिर हम नेक्स्ट क्लास की, जहां पर कुछ इम्पोर्टेंट रूल्स अपन पढ़ने वाले हैं इंग्लिश ग्रामर से। हमारा टॉपिक चल रहा था नाउन, और नाउन में आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं केस ऑफ नाउन से रिलेटेड कुछ rules. Case of noun, case of noun. जैसा कि आप सबको पता है कि नाउन के केस कितने होते हैं। नाउन के केस होते हैं चार। कौन-कौन से? एक होता है नॉमिनेटिव केस, नॉमिनेटिव केस जिसको अपन एक नाम और भी देते हैं, इसको हम सब्जेक्टिव केस भी कहते हैं। नॉमिनेटिव केस या इसको अपन सब्जेक्टिव केस भी कहते हैं। ये हुआ केस नंबर वन। इसके अलावा नंबर टू है ऑब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस। उसके बाद नंबर थर्ड पे है हमारा पजेसिव केस, पजेसिव केस। और नंबर फोर है हमारा डेटिव केस। तो डेटिव केस की तो कोई इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस नहीं है, बट आपको नॉमिनेटिव केस, ऑब्जेक्टिव केस और पजेसिव केस और डेटिव के, सॉरी, तीन नॉमिनेटिव, ऑब्जेक्टिव, पजेसिव केस को समझना होगा। नॉमिनेटिव केस कौन सा होता है? आई या फिर we, you, they, he, she और इट, ये सारे नॉमिनेटिव केस होते हैं। दे कैपिटल है ये टी। और जो ऑब्जेक्टिव केस होते हैं ये क्या होगा? Me, us, you, them, him, her और it. पजेसिव केस की बात करें तो क्या होगा? माई और माइन, माई और माइन, और your and yours, your and yours. इसके अलावा there and theirs, इसके अलावा हिज, इसके अलावा हर और हर्स और इट्स। ये सारे पजेसिव केस होते हैं। डेटिव केस होता है एड्रेस करना किसी को, संबोधन। हिंदी में क्या होता है? संबोधन। जैसे अपन बोलते हैं लेडीज एंड जेंटलमैन, ये डेटिव केस कहलाता है। इसको हम डेटिव केस कहते हैं। इसकी कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी है कि नॉमिनेटिव का कंपैरिजन करना है तो नॉमिनेटिव से होगा, ऑब्जेक्टिव का कंपैरिजन करना है तो ऑब्जेक्टिव से होगा, पजेसिव का कंपैरिजन करना है तो पजेसिव से, और डेटिव की बात नहीं कर रहे अपन, डेटिव का कंपैरिजन नहीं होता।
तो हमारा रूल क्या है? हमारा रूल ये है कि नॉमिनेटिव का कंपैरिजन हमें नॉमिनेटिव से करना है और ऑब्जेक्टिव का कंपैरिजन हमें किससे करना है? ऑब्जेक्टिव केस से करना है और पजेसिव का कंपैरिजन हमें पजेसिव से करना है। ये तीन बातें अपने को याद रखनी है। नॉमिनेटिव का कंपैरिजन नॉमिनेटिव से, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्टिव केस से और पजेसिव का कंपैरिजन पजेसिव से होता है। तो यहाँ पर कैसे कंपैरिजन होता है इसको अपन समझ लेते हैं। जैसे अपने पास ये क्वेश्चन है, अपने पास ये क्वेश्चन है कि I am, I am better, I am better than her, I am better than her. अब ये सेंटेंस बच्चों गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि आई नॉमिनेटिव केस है। आई कौन सा केस है? नॉमिनेटिव। ये रहा नॉमिनेटिव केस है, तो इसका कंपैरिजन इससे कैसे हो सकता है? हर से तो कंपैरिजन नहीं होगा ना, हर तो ऑब्जेक्टिव केस है, ये देखो ऑब्जेक्टिव केस है, ये नॉमिनेटिव केस है, तो इसका कंपैरिजन किसी नॉमिनेटिव केस से होना चाहिए और नॉमिनेटिव केस कौन होता है? ये होता है शी। तो यहाँ पर ऐसे होना चाहिए I am better than she. अगर I am better than her लिखते हैं तो ये गलत होता है। इसी तरह ऑब्जेक्टिव का कंपैरिजन करना है तो ऑब्जेक्टिव से होगा। जैसे अगर अपन ऐसे कह दें कि my parents, my parents love you more than, more than I. अब देखो यहाँ पर कंपैरिजन सिर्फ इन दो का हो रहा है, पेरेंट्स का कोई कंपैरिजन नहीं है। और अगर हम देखें इस सेंटेंस में यू क्या है, यू तो दो होते हैं, देखो ये नॉमिनेटिव भी होता है और ऑब्जेक्टिव भी होता है। तो ये वाला यू जो है ना, ये नॉमिनेटिव नहीं है, ये ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि जगह किसकी है? ऑब्जेक्ट की। My parents subject है, लव वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्ट है तो इसका कंपैरिजन किसी ऑब्जेक्ट से होना चाहिए। बट I तो ऑब्जेक्टिव केस नहीं है, आई तो नॉमिनेटिव केस है, यहाँ से हमें पता चल रहा है ऑब्जेक्टिव केस होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा? मी। तो यहाँ पर भी मिस्टेक है, आई नहीं होना चाहिए, आई गलत है, मी होना चाहिए। My parents love you more than me. इसी तरह पजेसिव का कंपैरिजन पजेसिव से होता है, जैसे my house, my house is more spacious, my house is more spacious than your, your house. अगर हमने यहाँ पर देखा तो माई, माई तो पजेसिव है और योर भी क्या है, पजेसिव है, तो ये सेंटेंस सही है। आप your house भी लिख सकते हो और इसके बदले अगर आप सिर्फ योर्स लिखते हैं तब भी ये सही होता है। पजेसिव का कंपैरिजन पजेसिव से होता है। तो केस ऑफ नाउन में आपको एक तो ये बात याद रखनी है, एक बात आपको और याद रखनी है। हालांकि बहुत सारी बातें हैं इसकी, लेकिन सारी बातें अपने को याद नहीं रखनी है, अपने को कुछ ही बातें याद रखनी है, जिसमें से अगली बात क्या याद रखनी है, अगली बात आपको ये वाली याद रखनी है।
कि जब भी सेंटेंस में प्रीपोजिशन हो, जब भी सेंटेंस में प्रीपोजिशन दिया गया हो तो प्रीपोजिशन के बाद में हमेशा आपको ऑब्जेक्टिव केस का ही यूज़ करना है। ऑब्जेक्टिव केस, पीछे मैंने बताया ना नॉमिनेटिव केस कौन से होते हैं, पजेसिव केस कौन से होते हैं, ऑब्जेक्टिव केस कौन से होते हैं। तो प्रीपोजिशन के बाद आपको ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ करना है। कैसे करना है, जैसे ये क्वेश्चन है, जैसे ये क्वेश्चन है कि there is, there is no friendship, there is no friendship between, between you and I, there is no friendship between you and I, ये क्वेश्चन है। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट और ये है सेंटेंस का सी पार्ट और डी। अब देखो बिटवीन क्या होता है, बिटवीन सेंटेंस में प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए, तो you objective case है बट I तो ऑब्जेक्टिव केस नहीं है, आई तो नॉमिनेटिव केस होता है, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था, मी होना चाहिए, क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस आता है। इस रूल को भी आपको याद रखना है। और इसके बाद जो है अपने को याद रखना है नाउन में जेंडर की बात करते हैं। Gender of noun, gender of noun की बात कर रहे हैं। मैं आपको सिर्फ मोटी-मोटी बातें बता रहा हूँ जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रही हैं, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि नाउन टॉपिक बहुत बड़ा है, इससे कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है, बट जो इंपॉर्टेंट बातें मुझे लग रही हैं मैं आपको वो बता रहा हूँ। जेंडर ऑफ नाउन की बात करें तो यहाँ पर जेंडर ऑफ नाउन की बात करें तो चार जेंडर होते हैं। कौन-कौन से जेंडर होते हैं? एक तो होता है मैस्कुलाइन, मैस्कुलाइन जेंडर होता है, और एक होता है feminine gender, masculine gender, feminine gender, और तीसरा होता है कॉमन जेंडर, और चौथा होता है न्यूट्रल जेंडर। ठीक है, मस्कुलाइन का मतलब सभी मेल होते हैं इसमें, जैसे कि फादर हो सकता है, जैसे कि अंकल हो सकता है, ठीक है। और इसमें फेमिनाइन में सभी फीमेल हैं, जैसे मदर हो सकती है, जैसे आंट हो सकती हैं। कॉमन में जो है कॉमन नाउन की तरह यूज़ होता है, जैसे कि पेरेंट्स हो सकता है, जैसे कि टीचर हो सकता है, जैसे कि स्टूडेंट हो सकता है, ये सब ये कॉमन नाउन है। न्यूटर में लाइफलेस यानी कि नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, वस्तुएं होती हैं, लाइफलेस कह सकते हैं अपने, जैसे कि पेन हो सकता है, जैसे कि बुक हो सकता है, जैसे कि पेंसिल हो सकता है, जैसे कि टेबल हो सकता है। निर्जीव चीज़ें इसके अंदर आती हैं।
बट यहाँ पर कुछ सजीवों को भी रखा गया है, जैसे कि बेबी, बेबी माने बच्चा, और जो लोअर एनिमल्स होते हैं, लोअर एनिमल्स, इनको भी यहाँ पर रखा जाता है। लोअर एनिमल्स के तहत आते हैं छोटे जीव, रेंगने वाले जीव जैसे चींटी, स्नैक वगैरह, रैबिट, इनको लोअर एनिमल्स कहा जाता है। ये कॉमन, अ, न्यूट्रल जेंडर के तहत आते हैं। और बाकी मस्कुलाइन फादर और अंकल तो है नहीं, इसके अलावा और क्या हो सकते हैं, ऐसी कोई नाउन जो स्ट्रेंथ यानी कि ताकत के बारे में बताती हो या दृढ़ता के बारे में बताती हो, कठोरता के बारे में बताती हो, उसको भी हम मस्कुलाइन जेंडर मानते हैं। जैसे एस यू एन सन सूरज, D E A T H death मृत्यु, या थंडर, ये भी मस्कुलाइन जेंडर के तहत आते हैं। स्ट्रॉम तूफान होता है जो, ये भी मस्कुलाइन जेंडर के तहत आते हैं। और इसके अंदर क्या आता है, इसके अंदर आता है जैसे लिबर्टी, लिबर्टी होती है स्वतंत्रता, जैसे मून चंद्रमा, जैसे अर्थ पृथ्वी, जैसे पीस शांति, ये सब फेमिनाइन जेंडर के तहत आते हैं। कॉमन जेंडर के अंदर ये है ही, और लोअर एनिमल और बेबी को अपन मानते हैं कौन सा, न्यूट्रल जेंडर। तो न्यूट्रल जेंडर से रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं या जेंडर से रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उनकी अपन यहाँ पर बात करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जैसे ये क्वेश्चन है, this baby is, this baby is crying, crying for his mother, this baby is crying for his mother. इस तरह का ये क्वेश्चन है। ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट है और ये D. This baby is crying for his mother. अब हम बेबी को तो न्यूट्रल जेंडर मानते हैं, न्यूट्रल जेंडर के साथ हिज का यूज़ नहीं होता, न्यूट्रल जेंडर के साथ किसका यूज़ होता है, इट्स का, इसलिए यहाँ पर इट्स का प्रयोग किया जाएगा। न्यूट्रल जेंडर है इसलिए इट्स आएगा, इसके साथ ये नहीं आएगा। और अगर हम चंद्रमा की या सूरज की बात करें, सन की बात करें, तो हम ऐसे लिखते हैं the sun, the sun spreads, the sun spreads its rays, its rays on us. इस सेंटेंस में देखें तो सन तो मस्कुलाइन जेंडर होता है, मस्कुलाइन जेंडर होता है तो फिर इट्स कैसे आ सकता है, इसके लिए किसका यूज़ होना चाहिए, इसके लिए हिज का यूज़ होना चाहिए। इसी तरह मून जो है उसको हम फेमिनाइन जेंडर मानते हैं, तो अपन ऐसे कह सकते हैं the moon, the moon veiled his face, his face behind, clouds. चंद्रमा ने अपना चेहरा बादलों के पीछे छिपा लिया या बादलों से ढक लिया। तो यहाँ पर हिज का यूज़ नहीं होगा क्योंकि चंद्रमा यानी कि मून को हम फेमिनाइन जेंडर मानते हैं, तो यहाँ पर इसके लिए हर का प्रयोग किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन जो हैं वो जेंडर ऑफ नाउन से मुझे इंपॉर्टेंट लगे, इसलिए मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं नंबर ऑफ नाउन की। तो नंबर ऑफ नाउन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो इसको अपन देख लेते हैं नंबर ऑफ नाउन में। नंबर ऑफ नाउन, जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि नंबर ऑफ नाउन यानी कि नाउन के नंबर की बात हो रही है, नाउन के वचन की बात हो रही है। तो नाउन के दो नंबर होते हैं। नाउन के दो नंबर कौन-कौन से? एक तो होता है सिंगुलर और एक होता है plural. Singular and plural noun के दो जेंडर, अ, नंबर होते हैं, जिसको अपन हिंदी में क्या बोलते हैं? जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं एक वचन, और इसके अलावा हम इसको बोलते हैं बहुवचन। एक वचन और बहुवचन नाउन के ये दो नंबर होते हैं। अब यहाँ पर कुछ रूल्स अपने देखने हैं, तो रूल नंबर एक की बात करते हैं। जिस नाउन के लास्ट में एस या डबल एस या एस एच या सी एच या एक्स या जेड हो, अब अगर अपन इसका प्लूरल बनाएंगे तो इसके साथ अपन को ई एस प्लस करना पड़ेगा, ई एस को जोड़ना पड़ेगा। ये हमारा फर्स्ट रूल है इसमें, ये हमारा फर्स्ट रूल है। इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन। इसके एग्जाम्पल ये है कि मान लो कि अपने पास नाउन है बस, मान लो कि अपने पास नाउन है पास, मान लो अपने पास नाउन है बुश, मान लो अपने पास नाउन है वॉच, मान लो अपने पास नाउन है बॉक्स, या फिर है क्विज। अब अपन इसका प्लूरल बनाना चाहते हैं, ये सारे वर्ड सिंगुलर हैं, इसका अपन बनाना चाहते हैं प्लूरल। तो लास्ट में ऐसा आ रहा है तो ई एस जोड़ देंगे, प्लूरल हो जाएगा बसेस। इसी तरह पास का क्या हो जाएगा पासिस, इसी तरह बुश का क्या हो जाएगा बुशेस, बुश का क्या हो जाएगा बुशेस, और वॉच का क्या हो जाएगा वॉचेस, वॉच का वॉचेस, और बॉक्स का क्या हो जाएगा, बॉक्स का हो जाएगा बॉक्सेस, और क्विज का क्या हो जाएगा क्विज। यहाँ पर आपको कुछ एक्सेप्शन का भी ध्यान रखना पड़ेगा। एक्सेप्शन यानी कि अपवाद। ये एक्सेप्शन क्या है, यहाँ पर आपको ये देखना है कि जैसे अपने पास वर्ड होता stomach, S T O M A C H, या अपने पास वर्ड होता M O N A R C H, monarch. इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है स्टमक, और इसका प्रोनाउंसिएशन होता है मोनार्क।
स्टमक और मोनार्क। यहाँ पर सी एच जो है ना वो कै की साउंड दे रहा है, ये भी कै की साउंड, जबकि वॉच में हमने क्या पढ़ा था इसको, वॉच, वॉच में ये चे की साउंड दे रहा था, जबकि यहाँ पर ये कै की साउंड दे रहा है। तो जब भी सी एच, यहाँ पर याद रखें सी एच जब भी कै की साउंड देगा तो आपको प्लूरल बनाने के लिए केवल एस जोड़ना है। अगर सी एच चे की साउंड देगा तो फिर आपको ई एस जोड़ना है। जैसे यहाँ पर देखो वॉच, वॉच में सी एच चे की साउंड दे रहा था तो आपने ई एस जोड़ा वॉच इस, लेकिन ये कै की साउंड देगा तब आपको क्या जोड़ना है, तब आपको एस। जैसे स्टमक, इसका प्लूरल क्या बनेगा, इसका प्लूरल बनेगा स्टमक्स, ओनली एस जुड़ेगा। इसी तरह मोनार्क का प्लूरल क्या बनेगा, मोनार्क का प्लूरल बनेगा मोनार्क्स। स्टमक होता है पेट और मोनार्क होता है सम्राट, इसको हम कहते हैं सम्राट, और स्टमक होता है पेट। इस तरह से इनका ये प्लूरल इस तरह से बनेगा। हाँ, अगर इसके अलावा कोई वर्ड होता जैसे चर्च, तो यहाँ पर सी एच चे की साउंड दे रहा है, इसको हम प्लूरल बनाने के लिए चर्चिज लिख सकते हैं। गिरजाघर होता है ये चर्च। ये हमारा नंबर ऑफ नाउन का फर्स्ट रूल है। सेकंड रूल की बात करते हैं यहाँ पर। सेकंड रूल अब आता है इसका rule number second. Rule number second ये है, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनका सिंगुलर में मीनिंग अलग होता है और इनका जब अपन प्लूरल बनाते हैं तो मीनिंग चेंज हो जाता है। सिंगुलर में मीनिंग अलग है, प्लूरल में अलग है। जैसे कि अगर अपन बात करें pain, P A I N, pain, Hindi में तो इसका अर्थ होता है दर्द, लेकिन जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे पेन्स, तब इसका हिंदी अर्थ होता है प्रयास या प्रयत्न। इसी तरह एयर, एयर होती है हवा, जब अपन इसका प्लूरल बनाएंगे एयर्स, तब इसका अर्थ होता है दिखावटी या फिर इसका अर्थ होता है झूठा घमंड। इसी तरह वाटर, वाटर क्या होता है, वाटर होता है पानी। जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे वाटर्स, वाटर्स होता है समुद्र, तब इसका अर्थ बदल जाएगा। इसी तरह अगर अपन लिखें एडवाइस, एडवाइस का अर्थ क्या होता है, एडवाइस होती है सलाह, और जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे एडवाइसिस, तब इसका अर्थ क्या हो जाएगा, तब इसका अर्थ हो जाएगा सूचनाएं या इंफॉर्मेशन। इसी तरह एब्यूज़, एब्यूज़ हिंदी अर्थ क्या होता है, गाली देना, और जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे एब्यूजिस, तब इसका अर्थ हो जाएगा कुप्रथाएं। इसी तरह अगर हम देखें यहाँ पर अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट क्या होती है, अल्फ़ाबेट होती है वर्णमाला। जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे अल्फ़ाबेट्स, अल्फ़ाबेट्स, तब इसका अर्थ होता है भाषाएं। ओके, इसी तरह और भी वर्ड हो सकते हैं, जैसे क्वार्टर। क्वार्टर क्या होता है? क्वार्टर होता है एक बटा चार भाग, वन फोर्थ। लेकिन जब आप इसका प्लूरल बनाएंगे क्वार्टर्स, क्वार्टर्स का अर्थ क्या होता है? क्वार्टर्स का अर्थ होता है छोटा मकान, ये इसका प्लूरल होता है। तो यहाँ से इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस की बात अपन यहाँ पर कर लेते हैं। क्वेश्चन इस रूल से कैसे पूछा जाता है कि जैसे you should, you should take pain, you should take pain for your study, आपको अपनी पढ़ाई के प्रति थोड़ा पेन लेना चाहिए। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट हो गया, ये सेंटेंस का हो गया बी पार्ट, ये हो गया सी और ये हो गया डी। अब हमने लिखा यहाँ पर पेन, पेन नहीं हो सकता क्योंकि पेन का अर्थ तो दर्द होता है और पढ़ाई के प्रति दर्द नहीं, प्रयास किया जा सकता है, प्रयत्न किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम पेन्स लिखेंगे, यहाँ पर ये गलती है। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन क्या है, है कि young person, young persons, young persons does, uh, do not, do not like the advices of, advices of the elderly, of the elderly. युवा लोग जो होते हैं बुजुर्ग लोगों की सलाह पसंद नहीं करते, तो सलाह एड, सलाह तो एडवाइस होती है, एडवाइसेस तो सूचना ही होती हैं, तो यहाँ पर एडवाइसेस का यूज़ गलत है। इस तरह से इस वाले रूल से इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट रूल की बात करते हैं। कुछ रूल जो छोटे-मोटे रूल हैं वो आपको पता है, उन रूल्स की मैं बात नहीं करने वाला, बाकी मैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स ही आपको यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ। जैसे बच्चों देखिए तीसरा रूल, तीसरे रूल की अपन यहाँ पर बात कर लेते हैं। और तीसरा, चौथा, पांचवा कई छोटे-छोटे रूल हैं। जैसे कोई नाउन है उसके लास्ट में वाई आ गया और वाई से पहले यहाँ पर कोई वोवल है, वोवल का मतलब ए ई आई ओ यू है, वाई के साथ, वाई से पहले वोवल है तो आप इसके साथ एस ऐड कर लेंगे तो ये वर्ड आपका, ये वाली नाउन आपकी प्लूरल हो जाएगी। कैसे हो जाएगी, इसका एक एग्जांपल देखिए। जैसे कि अपने पास वर्ड है बॉय, बॉय लास्ट में वाई आ रहा है, उससे पहले वोवल है, तो वोवल है तो आप एस को ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा इसका प्लूरल बॉयज़। इसी तरह और भी हो सकता है, टॉय है तो टॉय का क्या हो जाएगा, टॉयज। इसी तरह जॉय है तो जॉय का क्या हो जाएगा, जॉयज। इसी तरह डे है तो डे का क्या हो जाएगा, डेज हो जाएगा, एस जुड़ गया। अगर लेकिन वाई से पहले अगर वोवल ना होता, कॉन्सोनेंट होता तो कॉन्सोनेंट होता तो तो फिर अपन क्या करते, वाई को हटा देते और इसके बदले क्या लिखते, आई ई एस लिखते। वाई को हटाकर आई ई एस लिखते तो फिर वर्ड क्या बन जाता हमारा, प्लूरल बन जाता। इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं इधर, जैसे कि अपने पास वर्ड होता कॉपी, लास्ट में आ रहा वाई, वाई से पहले कॉन्सोनेंट, वाई को हटाएंगे आई ई एस लिखेंगे कॉपीज। जैसे ड्यूटी है, ड्यूटी है तो फिर अपन क्या लिखेंगे, ड्यूटीज़। जैसे अपने पास वर्ड है ब्यूटी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ब्यूटीज़, ब्यूटी का ब्यूटीज़, कॉपी का कॉपीज़। इस तरह से अपने वाई अगर है लास्ट में और उससे पहले कॉन्सोनेंट है तो वाई को हटाकर आई ई एस जोड़ देंगे। एक फोर्थ रूल और है, फोर्थ रूल ये है कि अगर किसी नाउन के लास्ट में एफ या एफ ई आ जाए तो आप इसका प्लूरल बनाने के लिए इनको हटाकर वी ई एस का यूज़ करते हैं तो ये प्लूरल हो जाते हैं। जैसे अपने पास वर्ड है वाइफ, अगर अपन इसका प्लूरल बनाना चाहेंगे तो ये हो जाएगा वाइफ्स, एफ ई हट गया। जैसे नाइफ, नाइफ में अपन इसको हटा देंगे तो ये क्या बन जाएगा, नाइफ्स। जैसे हाफ, हाफ है तो प्लूरल बनाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, हाउस बन जाएगा। लेकिन इसमें आपको एक्सेप्शन का ध्यान रखना पड़ेगा, कुछ अपवाद हैं उनका ध्यान रखना पड़ेगा। कौन सा अपवाद है, जैसे चीफ, चीफ है तो इसमें एफ हटकर वी ई एस नहीं लगेगा, इसमें यहाँ पर आपको एस ऐड करना है बस, चीफ्स। इसी तरह एक होता है ड्वार्फ, ड्वार्फ होता है छोटे कद का, तो ये हो जाएगा ड्वार्फ्स। इसी तरह एक होता है वर्ड ग्रीफ, ग्रीफ होता है दुख, तो हम इसको प्लूरल बनाएंगे तो ये ग्रीफ्स, इस तरह से इसका प्लूरल बन जाएगा। तो नाउन से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट थे ये मुझे इंपॉर्टेंट लगे, ये मैंने आपको बताए हैं। अगले टॉपिक की हम बात करेंगे यहाँ पर प्रोनाउन की, तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे प्रोनाउन की, प्रोनाउन के ऊपर डिस्कशन करेंगे, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं उसकी बात करेंगे। इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। नमस्कार।